हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गुंजन और Gunjan's kitchen में आपका स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी है पंजाबियों की फेमस डिश rajma chawal. यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही बनाना भी आसान है और इसमें भरपूर मात्रा में fibre, protein, vitamin B six and folic acid पाया जाता है। तो चलिए हम इस rajma chawal को बनाना शुरू करते हैं। तो राजमा बनाने के लिए यहाँ पे देख लीजिए, मैं यहाँ पे एक कप राजमा ली हूँ जिसको ओवरनाइट भिगो के रख ली थी। तो इसको हम सबसे पहले कुकर में डाल के उबाल लेंगे। तो इसको मैं डाल के इसमें तीन कप पानी ऐड करूँगी। उसके बाद इसको हम हाई फ्लेम पे एक सीटी लगाएंगे और उसके बाद मैं मीडियम कर दूँगी और मीडियम फ्लेम पे चार सीटी इसको हमें लगाना है। पहले हाई फ्लेम पे एक सीटी, उसके बाद मीडियम फ्लेम पे तीन से चार सीटी लगाना है इसको। तो देखिए यहाँ पे तीन से चार सीटी लगा दी हूँ, आप देख सकते हैं। और कितने अच्छे से मेरा ये राजमा अच्छे से इसमें बॉयल हो गया है। जैसे स्पून के सहायता से मैं प्रेस करके आपको दिखा देती हूँ, देख सकते हैं आप। तो अब मैं इसको एक बाउल में निकाल लूँगी और इसके पानी को फेंकना नहीं है, इसके पानी को हम यूज़ करेंगे ग्रेवी बनाने में। तो देखिए यहाँ पे मैं उसके मसाले के लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ का प्याज है जिसको मैंने बारीक कट कर ली हूँ, तीन हरा मिर्च है और सात आठ दस लहसुन की कली है, अदरक एक इंच है, दो टमाटर है। उसके बाद उसके मसाले को देख लीजिए, तो एक टेबल स्पून गरम मसाला है, एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च है, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर है, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर है, एक टेबल स्पून जीरा पाउडर है। तो चलिए इसको हम सारी चीज़ों को पहले मिक्सर जार में डाल के पीस लेंगे। टमाटर और अदरक और हरा मिर्च और लहसुन को डाल के पेस्ट बना लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैं पीस ली हूँ, आप देख सकते हैं एक पेस्ट टाइप का रेडी हो गया है। तो देखिए मैं एक कढ़ाई ली हूँ और कढ़ाई में दो से तीन टेबल स्पून ऑयल डालेंगे इसमें और तेज़पत्ता ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें हम जीरा डालेंगे और जीरा डाल के थोड़ा सा इसको गोल्डन ब्राउन होने तक इस तरीके से इसको हमें कर लेना है। उसके बाद इसमें बारीक कटा हुआ जो प्याज था दो, उसको मैं ऐड करूँगी और इसको भी गोल्डन ब्राउन होने तक ऐसे पकाना है हाई फ्लेम पे, ऐसे चलाते हुए। तो देख सकते हैं हो गया है हल्का गोल्डन ब्राउन। तो अब मैं इसमें मसाला ऐड करूँगी। तो इसमें देखिए मैं कश्मीरी लाल मिर्च जो ली थी वो डालूँगी, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर डालेंगे और ये जीरा पाउडर है। इन सारी चीज़ों को डाल के हमें, और जो ये गरम मसाला है इसको मैं बाद में यूज़ करूँगी। और इन सारी चीज़ों को डाल के एक मिनट तक हमें पका लेना है मीडियम फ्लेम पे।
तो देखिए हो गया है। अब मैं इसमें जो टमाटर की प्यूरी बनाई थी उसको ऐड करूँगी और डाल के इसको हमें ऐसे मिक्स कर लेना है और मिक्स करके इसको भी हमें पाँच से सात मिनट तक पकाना है। ऐसे चलाते हुए बीच बीच में चला भी देंगे और फिर उसके बाद हम इसको ढक के पकाएंगे। नमक भी साथ ही में ऐड कर देंगे। डाल के इसको भी मिक्स कर लेंगे और इसको हमें ढक के पाँच से सात मिनट पका लेना है। तो देखिए मैं पका ली हूँ, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से इसमें मसाले से तेल अलग होने लगा है। इससे पता चलता है हमारा मसाला बहुत ही अच्छा पक गया है। इससे हमारी सब्ज़ी अच्छी बनती है। जितना अच्छा आपका मसाला पकेगा उतना ही अच्छी आपकी सब्ज़ी बनेगी। तो आप इस स्टेप को ज़रूर फॉलो कीजिए। तो अब मैं जो राजमा को बॉयल की थी उसको ऐड करूँगी और डाल के इसको भी हमें मिक्स कर लेना है। इसको भी एक मिनट ऐसे चला के पका लेंगे। तो देखिए एक मिनट हो गया है। अब मैं जो पानी उसमें जो बचा था वही पानी ऐड की हूँ। आप चाहे तो दूसरा भी पानी यूज़ कर सकते हैं, बट बहुत सारे इसमें विटामिन्स रहते हैं, इसलिए इसको आप फेंके नहीं, इसी का यूज़ करें आप। और इसको आप जैसा आप ग्रेवी की थिकनेस चाहते हैं वैसा आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो इसको हमें देखिए इसे डाल दूँगी और डाल के इस तरीके से मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसको हमें एक उबाल आने तक वेट करेंगे। तो देखिए एक उबाल आ गया है। अब मैं इसमें जो गरम मसाला ली थी उसको ऐड करूँगी। उसके बाद इसको भी हमें मिक्स करके और ढक के चार से पाँच मिनट लो फ्लेम पे हमें इसको पकाना है। तो इधर मेरा पक रहा है, तब तक मैं चावल बना के रेडी कर लेती हूँ। तो मैं एक गिलास चावल ली हूँ जिसको अच्छे से वॉश कर ली हूँ और उसमें जिस गिलास से मैं चावल ली थी उसी गिलास से मैं पानी भी ऐड करूँगी। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ गिलास पानी ऐड करूँगी। तो मैंने यहाँ पे बासमती राइस ली हूँ, आप कोई भी राइस ले सकते हैं। तो इसको भी हमें ढक के हाई फ्लेम पे एक सीटी लगाना है और इसके प्रेशर को हमें निकालना नहीं है, खुद नेचुरली निकलना चाहिए। तो देखिए हो गया है। अब मैं इसको निकाल के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए मेरा चावल भी कितना अच्छा बन के रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो देखिए, तो चलिए इधर हम राजमा भी चेक कर लेते हैं। तो देखिए मेरा इधर राजमा भी बन के रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो देखिए कितना अच्छा मेरा राजमा बन के रेडी हो गया है। तो आप भी इसको बनाइए, देख सकते हैं देखने में कितना प्यारा लग रहा है और कलर भी कितना अच्छा आया है इसका। तो आप भी इसको ट्राई कीजिए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और देखिए बनाना बिल्कुल आसान है। तो इसमें मैं थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करूँगी और डाल के इसको भी हमें मिक्स कर लेना है। तो देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है देखने में, खाने में उतना ही टेस्टी लगता है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए हम इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ।
तो देखिए मैं यहाँ पे निकाल रही हूँ, आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है ये। तो यहाँ पे मैं सर्व कर ले देती हूँ। तो यहाँ पे मैं चावल के साथ सर्व की हूँ। rajma chawal का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है, चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। और पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए और कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसा रहा मेरे रेसिपी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.